Before starting the video, make sure to subscribe our channel and press the bell icon to get latest notifications from our side. Hi guys, this is Shagnik. Welcome to It's All For You channel. आज हम लोग बात करेंगे साथ ऐसे स्मार्टफोन के बाड़े में, जो कि लांच करेंगे अपने तीन इंडियन कमपनीज. तो सबसे पहले जो नाम निकल के आता है, वो है माइक्रोमाक्स. एक टाइम था जब माइक्रोमाक्स कमपनी इंडियन स्मार्टफोन मार्केट पे पुरी तरीके से डॉमिनेट करता था. लेकिन बाद में ये कमपनी मार्केट के साथ कमपिट नहीं कर पाए. एंड इसका रीजन क्या है, जानने के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं. लिंक मैंने आई बटन पे एंड डेस्क्रिप्शन में दे दिया है. तो करेंट सिचुएशन को देखते हुए, माइक्रोमाक्स ने कमबेक करने का एक फैसला लिया. वो ला रहे हैं तीन नए स्मार्टफोन्स इंडियन मार्केट में. और वो तीनों स्मार्टफोन्स होने वाले हैं बजट सेग्मेंट में. तो ये स्मार्टफोन्स कम्पीट करेंगे इन्फिनिक्स, रेडमी, रियलमी जैसे ब्रैंड्स के साथ में. जो second company का नाम उठके आ रहा है वो है Lava Lava भी ला रहे हैं दो नए smart phones और ऐसा बोला जा रहा है कि ये smart phones होने वाले हैं 6,000 तक के price में अब देखना तो ये परेगा कि इस low price range में वो क्या offer कर पाते हैं And finally the third Indian company जो ले के आ रहे हैं दो नए smart phones वो है Carbon Carbon एक टाइम पे बहुत नाम कमाया था लेकिन ये brand भी धीरे धीरे अपना value खोने लगा लेकिन फिर से Carbon 10,000 के price range के अंदर अंदर ले के आ रहे हैं दो नए smart phones अब देखते हैं Carbon कितना value for money products ले आ पाते हैं तो यही पर complete हो जाता है हमारा list and let's hope they are real made in India smart phones and not the same rebranded ones so that's all for today thank you keep smiling